जहिन दोस्तो आज मैं एक वाइरल आडियो पे बात करने जा रहा हूँ साथ ही साथ एक पूजा पांडे नाम की लड़की ने मेरे उपर गाना गाया है और जिस गाने के वज़ा से अभी के समय में उसके घर पे 60-70-80-80 पत्रकार पहुँच रहे हैं लगतार उल्टे सीधे थ थमने लगा के जो है वीडियो बना रहे हैं पत्रकार पहुच रहे हैं उससे मुझे कोई तकलिफ नहीं है उसका वीडियो बना के डाल रहे हैं उससे भी मुझे कोई दिकत नहीं है लेकिन उल्टे सीधे थमने लगा रहे हैं उससे मुझे दिकत है कुछ लोग यहां तक थम दूसरा चीज, आज से छे महीना पहले बजाज फाइनेंस से मुझे फोन आया था, वहाँ से एक लड़की फोन की थी, मैंने उस लड़की को समझाया था, पूछा था सवाल कि यार तुम लोगों को हम लोगों का नंबर कहां से मिल जाता है, उसमें से डेर मिनट का पार्ट का गाना बनाया गया है, हलाकि गाना जिन लोगों ने भी बनाया है, मैं उन लोगों को कुछ नहीं कहाना चाहता हूँ, इसलिए कि जब भी हम लोग कुछ गलत चीजों पे चर्चा करते हूं, जादा वाइरल होता है, कल साम को मैंने सिक्षा मंत्री जी का इंटर्विव लिया सायद बिहार में पहली बार सिक्षा मंत्री जी से इतने कड़वे सवाल पूछे गए, आप जागे इंटर्विव देख सकते हैं, अगर हमसे जादा कड़वा सवाल किसी ने पूछा होगा तो आप लोग बता दीजेगा, बकाइदा सिक्षा मंत्री अपने चेंबर में बिन इनवर्सिटी के वीसी से जाके सवाल किजिए, इनवर्सिटी के केमपस में गुश के वीडियो बने ये केमपस में अगर गुशने नहीं देता है, तो केमपस के बाहर से वीडियो बने ये B.S.S.C. समझते हैं यानि बिहार S.S.C. का पेपर लिख हुआ है उस पे चर्चा कीजे B.P.S.C. के छात्र जो एल लगतार आंदोलन कर रहे है चर्चा किया आपने कभी B.P.S.C. का एक्जाम क्वालिफाई करके बच्चे क्या बनेंगे D.S.P. बनेंगे B.P.S.C. पे बड़े-बड़े पद्दों पे जाएंगे B.P.S.C. करेंगे उस पे चर्चा आप लोगों ने किया नहीं किया पूजा पांडे पूजा पांडे पूजा पांडे पूजा पांडे पे Manish Kasyap ने ये कहा यहां तक कि कुछ लोगों ने ये तक थमने लगा दिया है यूटूब पे ये देखिए आप यूटूब पे जाए और सर्च मारिये Manish Kasyap भतार सौंग ये देखिए ये देखिए ऐसा ऐसा आपको आएगा न जहां तक नीचे जाईएगा Manish Kasyap सौंग मारिये सर्च मेरे उपर कम से कम तीन साड़े तीन सो गाना बना है साड़े तीन सो गया असपर ये पूजा पांडे ने जब तक ये गाना नहीं गाया था तब तक तीन सो अभी हो गया था अभी जो है पचास गाना तो अभी तीन-चार दिन में बन गया है आप मारिये Manish Kasyap भुचपूरी सोंग ना मैं सिंगर हूँ ना मैं कुछ न कहो फिर भी Manish Kasyap भुचपूरी सोंग उस पे भी जो है कितना सारा रिजल्ट आता है ये देखिए Manish Kasyap भुचपूरी सोंग जब सर्च मारते है तो ये सारा रिजल्ट आता है मतलब हजारो हजारो रिजल्ट आता है हजारो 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 अब क्या होता है कि यूटूब में गूगल पे फेस्बूक पे मेरा नाम जो है कुछ लोग जो है अपनी गल्फेंट के साथ फोटो डालते है और उसमें मुझसे टैक कर देते है कीवर्ट जैसे आप मेरा नाम का डालते है वैसे जो है गूगल और फेस्बूक और यूटूब उस चीज को पकड़ता है क्योंकि वो कीवर्ट अभी बिहार में सबसे ज़्यादा डाला जाता है मेरे नाम का कीवर्ट सबसे ज़्यादा भुचपूरी गाना बहुत सारे जगहों पे बनता है वो ना मेरा गाना रहता है ना मेरे उपर गाना रहता है उसमें भी मेरा कीवर्ट डाला गया रहाता है ताकि इस नाम से अगर कोई सर्च मारे तो ये गाना रेकोमेंड करे फेस्बूक पे यही कहानी है यूटूब पे यही कहानी है हम लोग जो है उन सब चीजों पर चर्चा कर रहा है पता है मैं भी चर्चा करता था पहले लेकिन अब हम लोग जो है positive constructive चीजों पर चर्चा करें वीनती है आप लोगों से वो जो audio viral किया जा रहा है एक लड़का का मैंने देखा कि कई से बाइट का इसे बोल रहा है कि आप इ से तीन हजार वीडियो मेरे उपर बन गया है कम से कम मिनिमम लॉंग वीडियो तो छोड़ दीजे लॉंग वीडियो मैं बोल रहा हूं आप लोग जाए पूजा पांडे से सवाल किजे जो भी सवाल करना है किजे हमें कोई दिकत नहीं है लेकिन आप मेरी मा का जो है थमने गाड़ी गिफ्ट थोड़ा सर्च मार के दिखाए तो मनिस कस्यप ने दिया पूजा पांडे को 25 लाग का गाड़ी गिफ्ट अब जारा बताइए कि मैं 25 लाग का गाड़ी गिफ्ट दिया हूं क्या उसमें मेरे में सर्च मारिए अब बोलिए यह तो गलत बात है ना आप चीजों को दिखाई है लेकिन थमने लुल्टा सिधा मत लगाई और ऐसा रही है मनिस कस्यप ने पावान सिंग को रेल दिया जब मैं वीडियो खोलता हूं तो ना मैं रहता हूं उसमें और ना पावान सिंग रहते हैं पावान सिंग ने मनिस कस्यप को रेल दिया ना वो र अब बताइए यह देखिए यह देखिए मनीज कस्यप ने 25 लाग का गाड़ी जो है वो गिफ्ट दिया देखिए यहां पे लिखा हुआ है देखिए मनीज कस्यप ने पूजा को दिया 25 लाग का गाड़ी गिफ्ट मनीज कस्यप ने पूजा पांड़े को साधी का पहला गिफ्ट दिया अब तुम ही से साधी करूँगा अब बताइए यह क्या है यह तो आप चीजों को दिखाईए आप लोग लेकिन ऐसा मत दिखाई यह ना अभी बिहार में जो है बहुत सारा मुद्दा है उन सब चीजों पर चर्चा क्यों नहीं करते है आरा चपरा पटना रोड जो है पिछले 14 साल से बन रहा है वहां का इंजिनियर साइट पर एक्सेप्ट करता है कि 12 साल से 69 किलो मिटर रोड सिर्फ 69 किलो मिटर फिप् कंप्लीट नहीं हुआ 12 साल से बन रहा है पूरे भारत में सबसे डिले प्रोजेक्ट जो है बिहार में चलता है पिर पैती भागलपूर रोड पे चर्चा आप लोग करते नहीं है भागलपूर का भागलपूरी सिल्क जो चादर है उस पर आप लोग चर्चा करते नहीं है म जिस बयापारी से पूच्ता था पांची सार दस बयापारी का मैंने इंटर्वियों लिया कम से कम 50 बयापारी उसे मैं मिला जिनसे पूच्ता था सब लोग कहते थे कि 15 साल पहले आया मनिश जी पांचेजार जासेजार रुपया लेके आया था विस साल पहले आया था पांचेजार दसेजार रुपया लेके आया था आज पांसो कड़ोर हजार कड़ोर दो हजार पांचेजार कड़ोर की कमपनी जिससे मिलता था वो ये बात कहते थे और वो सारा वीडियो मैंने सिटी है मतलब कि वहां पे सिलकन का साड़ी के कपड़ा बनता है सबसे जादा सूरत में वहां से आया मैं भागलपूर सूरत से पुराना सिटी है भागलपूर माभारत में भागलपूर का जिक्र है अंग परदेश कहा जाता है कन वहां के राजा हुआ करते थे भागलपूर क जिसको अंग नरेश कहा जाता था, ठीक है, वो भागलपूर में आया, भागलपूर में मैं वहां के बुनकर से मिला, कम से कम 20-25 बुनकरों से मिला, उनकी भी कहानी मैंने दिखाया, जिससे मिलता था सब बोलते थे कि अंग्रेज के जवाने से पहले से हम लोग यह धंदा कर है भागलपूर में, लेकिन आज भी वो 800 रुपया, 1000 रुपया पर डे कमाते हैं, उससे ज्यादा नहीं, मतलब कि जो 100 साल, 1500 साल, 200 साल से भागलपूर में धंदा कर रहा है, वो वही पर सिम्टा हुआ है, और सूरत में कोई गया, 10 साल, 15 साल, 20 साल में जो है, 1000 कड़ों का मा हो, इन सब चीजों पर मैं चाहता हूँ कि बिवाद हो, बवाल हो, वाइरल हो यह सब चीजे, लेकिन यह सब चीजे वाइरल ही नहीं होता है, एजुकेशन मिनिश्टर का मैंने इंटर्व्यू लिया है कल, उनके चेमबर में घुसके, सिक्षा मंत्राले में घुसके, विका पहचान गया और उन लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पेक्ट दिया, मैं धन्यबाद देना चाहता हूँ, वहाँ के उन लोगों को, जिन लोगों ने रिस्पेक्ट दिया, कुछ लोग तो, नहीं, नहीं, मिलेंगे, सिक्षा मंत्री जाहिए, दो घंटा इंतिजार किया, सिक्षा मंत्री मिले, कम से कम 15-20 कडवे सवाल मैंने पूछे है, आप जाके देखिया इंटरव्यू, उससे सिक्षा का बिकास होगा, तो उन सब चीजों पर चर्चा नहीं करेंगे, पूजा पंडे ने देखिये, क्या गा दिया, क्या बोल दिया, पूजा पंडे ने इसके पहले भी अच्छा अच्छा गाना गाया था, क्यों नहीं उसमें पहुचा गया, और जो पहुच रहे हैं, पहुचिये, लेकिन बिनती है आप लोगों से, कि इस परकार से मत किजे, पता नहीं सही है कि गलत है, मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन पूजा पंडे के पिताजी पूजा पंडे के पिताजी नहीं है, वो 200, 400, 500 रुपया कमाती है, 1000 रुपया कमाती है, उसी से उसका घर चलता है, पहला चीज, दूसरा चीज, जैसा कि वहां के लोग कह रहे हैं, उसके परिवार वाले कह रहे हैं, पूजा पंडे के दिल में छेध है, इलाज कराने वाला घर पे कोई नहीं है, जितने भी पत्रकार बंधु जा रहे हैं, विडियो वाइरल हो रहा है, कम से कम 1000 रुपया तो मदद कर सकते हैं उस बच्चिया का, 15 साल की लड़की है सिर्म, कितने साल की लड़की है, 15 साल की लड़की है, घर पे बाबु जी नहीं है, कमाने वाली इ अगर मेरा नाम ही राख के किसी का घर चल जा रहा है तो मैं उसको क्यों बुरा बोलूं क्यों गलत बोलूं लेकिन हां मुझे बदनाम करके कोई अपना घर चलाने का प्रयास करेगा तो तो मुझे बुरा लगेगा ना बताइए जिस लड़की जो लड़की सिर्फ और सिर्फ 15 साल की है उसके दिल में छेध है उस लड़की के दिल में छेध है समझी है आप लोग उससे जाके आप लोग धमकाते हैं उल्टे सीदे कड़वे सवाल पूछते हैं बोलते हैं कि मनिस कस्यप ने तुमारे उपर F.I.R. कर दिया है वो जेल डलवा देगा यार मैं इंसान कर सकता और कभी नहीं करूंगा अगर वो बच्ची 18 साल से उपर की होती और वो बिमार नहीं होती उसके माता-पिता दोनों होते तो साय जो है मैं एक्षन ले सकता था उस बच्ची के खिलाब और हां साय नहीं 100% एक्षन लेता अगर वो बच्ची जो है 18 साल से उपर की होती उसके घर पे माता पीता होते, कमाने वाले लोग होते, वो अपनी मा का भी इलाज खुदी कराती है, भाई को पढ़ाती है, पापा नहीं है, खुद के दिल में छेध है, फिर भी संगर्श कर रही है, और आप लोग बिनती है, पता है, मैं आज मैं आप लोगों से एक बात बता रहा हूँ, आज से एक साल डेर साल पहले मुझे भी उमीद नहीं था कि मनिस कस्यप जो है, ओ टॉप सर्च लिस्ट में रहेगा गूगल पे, टॉप सर्च लिस्ट पे, और बिहार में मैं टॉप सर्च लिस्ट पे हूँ, प लोगों ने पहुँचाया seven कीजिंचे जानते हैं क्यों क्युविन किसी के साथ चल्ल नहीं किया जिससे लड़ा उससे सामने से लड़ा और सीळा ससीना के ठील कर अनफे जिभार काम करते हैं तो आपके अधूरे सपने को भगवान पूरा करते हैं, तो आप लोग इमंदार बनिये, और मैं दावे के साथ कहता हूँ, जो भी इमंदारी पुरोग प्रियास करेगा न, एक जितेस नाम का एक पत्रकार है, साय से बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, मोतिहारी का पत्र सब्सक्राइबर है YouTube पे, जानते हैं क्यों, बहुत नामी नामी पत्रकार लोगों का 5 लग सब्सक्राइबर नहीं है YouTube उसका पता है, जब भी उस लड़के से मैं मिलता हूँ न, देखता हूँ इस लड़के का दिल काला नहीं है, जितेस का, वो लड़का ठीक है, अच्छा ह इमंदार लड़का है लंद फंद में उसको नहीं राना है बस जो चीजे सही है उस बेचारे चीजों को दिखाता है बस इतना ही से और आप जब पांच-दस बड़े पत्रकारों का नाम रखिएगा बिहार में तो उसका नाम नहीं आता है लेकिन वो है यूटूब से अच्छ भण जाए ना आगे बढ़ जाएगे गलत थमनिल लगाने की क्या जोड़iben अब बताइए आप लोग मेरा गलत हैं मुझे बुरा नहीं लगता है मेरा भाई का या ओंद Criarrasamad am मतलब मेरी मा जो है उनके बारे में भी लगा रहा है सम तो यह देखिए यह ध्यान से देखिए मम्मी का फोटो है यह मेरी मम्मी का फोटो है यह देखिए ध्यान से handra के भी लिखा हुआ है उपर हंडे जिखा हुआ है अर लिखा वह है अगर साधी नहीं किया तो मरा हुआ मुँ देखेगा माँ का जड़ा बताईए यह सही है आप लोग बताईए आप ही लोग बताईए मेरे आप बताईए एक साल पहले बिहार में कितने पत्रकार फोर Ohio से घुमते थे एक साल पहले आप बताई धालिए而 पुर्णिक्स और फृंट मिडिया के छोड़ के are it कित्ने प्तरकार जो है फोर विलर से हुँं sudah मिडिया के कम से कम पचास पत्रकार भी आर्र डीलर से अपने पैसा से अपने पैसा से अज वीहार में पचास पत्रकार डीछिटल मिडिया के फोर से घुमते हैं बड़ा कैमरा इस्तमाल करते हैं आज यार वैसा काम किया जाना बदलाव किया बदलाव और पोजेटिव तरीके से बदलाव करेंगे ना तो मैं आप लोगों को एक और चीज मैं बता देना चाहता हूं देखे एक वीडियो वाइरल नहीं होगा दो नहीं होगा तीन नहीं होगा पाच नहीं होगा साथ नहीं होगा दस नहीं होगा लेकिन तीस दिन में आप तीस वीडियो बनाएंगे उसमें से तीन वीडियो सिर्फ वाइरल हो जाएगा ना आपका काम हो जाएगा सिर्फ तीन वीडियो वाइरल हो जाएगा तो आपका काम हो जाएगा तीस दिन में लेकिन आप इमंदार बने रहेंगे तब इसके लिए बैमान बनने की जोरत नहीं है और कितना सपोर्ट करता हूँ यार मैं सब का कितना सपोर्ट करता हूँ यार मेरे उपर वार करो ना मनूल ममी के बारे में लिखने की क्या जोर Umie बताओ आपके लोग मा के बारे में अच्छे लिखे जाएंगे तो बुरे भी लिखे जाएंगे मैं उस चीज़ को accept करके चलता हूँ कि 10 लोग मुझे अच्छा कहेगा तो कुछ लोग मुझे बुरा भी कहेगा तो हो accept करना पड़ेगा क्योंकि जब एक समाज का धड़ा जो है मुझे अच्छा कहे रहा है तो कुछ लोग बुरा कहेंगे और उनके बातों को मैं बुरा मान जाओंगा तो कहीं नहीं तो कहीं जो है ना गलत कर रहा हूँ आप मेरे बारे में लिखिए जो भी मुझे पूजा पाड़े मनीश कस्यप का वाइरल आड़ियो आप लोगों ने लिखा मुझे कोई दिकत नहीं हुआ मनीश कस्यप ने 25 लाग का गाड़ी दिया गिफ्ट में मुझे कोई दिकत नहीं हुआ आप लोगों जो लिखे आप जाके देखिए ना यूटूब पे पर डे सबसे ज़्यादा कीवर्ट किसके नाम से डाला जाता है जाके देखिए सबसे ज़्यादा कीवर्ट जो है किसके नाम से यूटूब पे डाला जाता है बिहार में जाके देख लिजे मनीश कस्यप के नाम से सबसे ज़्यादा कीवर्ट जो है यूटूब पे डाला जाता है फेस्बुक पे डाला जाता है गूगल पे सर्च किया जाता है मनिसका सेब की गल्फेंड मनिसका सेब का घर मनिसका सेब का इंकम मनिसका सेब का गाउ मनिसका सेब का लाइब वीडियो मनिसका सेब टूडे न्यूज यह सारी चीजे जो है लगतार सर्च मारा जाता है मनिसका से यहां तक मैं पहुंचा हूं मैं एक्सेप्ट कर रहा हूं कि आप लोगों के वजह से मैं यहां पहुंचा हूं चाहे कुछ लोगों मैं सही हूं मैं गलत हूं वो डिसाइड आप लोग कर सकते हैं लेकिन मेरे परिवार के बारे में नहीं बोल सकते हैं मत बोला कीजिए और उल्टा सिधा मत लगाया कीजिए कम से कम भीनती है आप लोगों से और आएए बिहार के एजुकेशन पॉलीसी पे चर्चा किया जाया बिहार के सड़कों की इस्तिती जो है गडबड है वहाँ पे जो भरष्ट चार हो रहा है हम लोग समझते हैं कि हमारे यहां सड़क बहुत अच्छा हो गया है क्योंकि कुछ दिन पहले तक हमारे यहां सड़क था ही ने जब हम मैं साउथ में जाता हूं देखता हूं कि वहा कस्तर के बजार में चले जाई आप देखिए वहां की कंडिशन क्या है मैं गुजरात गया देखा महाराष्टा गया देखा केरल गया देखा तामिलाडू गया देखा करनाटका गया देखा यह सब अलग-अलग पूरदेस में अलग-अलग सरकार है ये निश्ञ में अधियर के सरकार है वह ह energ बिङे पीजिए की सरकार है। आंत्र पर्देश तेलंग ना उडिसा उडिसा में जहां पे भुकम बाढ़ हमेंसा आते रहा था वहां की भी सटकों का कंडिशन वहां का भी डेवलप्मेंट वहां का भी एड्मिनिस्टेटिव ब्लॉग एड्मिनिस्टेटिव वर्क जो है ना इस कंपेर टू भी आर लाग गुना अच्छा है उन सब चीजों पर चर्चा किया जाए ना बिनाती है और मैं फिर से कह देना चाहता हूं यार अगर आप लोग नहीं होते तो मनीश कस्यप आज मनीश क से नहीं होता आप ही लोगों के वज़य से मनीश कस्यप यहां तक है एहां पोँचा है आपको फिरोद करना एक ही जरू न लिखी मेरा मेरा होना चाहिए बिरोद सपोर्ट करना कीज़े- खुलके सपोर्ट कीजे, मेरा सपोर्ट कीजे, मेरा विरोध कीजे, मैं उसके लिए तयार हूँ, लेकिन अगर आप लोग परिवार पे जाएंगे, तो किसी को भी थोड़ा सा बुरा लगेगा, बेचैन आदमी हो जाएगा, ये चीजे है, तो ये सब चीजों पे ध्यान रख करेंगे, मुझे पता है, विरोध भी करेंगे, तो खुलके विरोध करेंगे, सामने से विरोध करेंगे, और मेरा विरोध करेंगे, सपोर्ट भी करेंगे, तो खुलके सपोर्ट करेंगे, सामने से सपोर्ट करेंगे, और मेरा सपोर्ट करेंगे, तो विनती है आप लोगों ऐसा नहीं है कि hard and fast rule है कि आप following किजे इस line को बिहारी है साहब मैंने दिल को 1000 पर फॉर्मेट मार के देख लिया ध्यान से सुनिएगा आप लोग बिहारी है साहब मैंने दिल को 1000 पर फॉर्मेट मार के देख लिया हर चीज निकल जाता है लेकिन मेरा देश मेरा राज और मेरा इस देल से नहीं निकलता है जाहिद